मिलेगा, जो तीस लाख वैकेंसी खाली है उसको भी भरा जाएगा खटाखट खटाखट खटाखट। किसानों की आय को दुगना किया जाएगा और उनका जो कर्जा है वो भी माफ किया जाएगा खटाखट खटाखट खटाखट।
जी मोदी जी का कहना है कि हमने आने वाले सौ दिन का पहले से ही एक्शन प्लान बना लिया है, क्योंकि जनता ने तो तय कर लिया है कि इंडिया आने वाली है।
तो जनता ने तो तय ही कर रखा है मैडम कि इंडिया आने वाली है, जुड़ेगा भारत जीतेगा इंडिया। क्योंकि जब से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार बनी है, महंगाई चरम पर है, बेरोजगारी चरम पर है, भुखमरी चरम पे है, प्रेस का देख लिया जाए वो भी दिन ब दिन गिरता जा रहा है। स्वास्थ्य मामले में अगर देख लिया जाए तो क्या हो रहा है, इस देश में अमन और शांति के नाम पर सिर्फ और सिर्फ जनता को लूटा गया है, बाकी कुछ है ही नहीं। और अब इंडिया अलायंस की सरकार बनेगी, युवाओं को रोजगार मिलेगा, महिलाओं के खाते में पचासी सौ रुपये खटाखट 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 आएगा, हो सकता है आपके भी खाते में आए। सुनिए, और पत्रकारों को भी आज़ादी मिलेगी क्योंकि Rahul Gandhi जी के मैनिफेस्टो में प्रेस के लिए भी बातचीत की गई है। युवाओं को रोजगार मिलेगा, जो तीस लाख वैकेंसी खाली है उसको भी भरा जाएगा खटाखट खटाखट खटाखट। किसानों की आय को दुगना किया जाएगा और उनका जो कर्जा है वो भी माफ किया जाएगा खटाखट खटाखट खटाखट।
जी अच्छा, मोदी जी डूबा हुआ जहाज बता रहे हैं कांग्रेस।
तो मोदी जी डूबा हुआ जहाज है ही मैडम। इनका एक फोटो आपने देखा होगा सोशल मीडिया पे बहुत तेज वायरल हो रहा था, ये पनडुब्बी बन गए थे, उसमें समुद्र के अंदर नाक वाक बंद करके बैठे हुए थे, वहां भी कैमरा पहुंच गया, वहां भी कैमरा पहुंच गया। तो डूबता जहाज तो मोदी जी हैं, क्योंकि इनका मैडम सूर्य अस्त होने का समय आ गया है। आज घाम है, धूप है तो ठंड भी आएगी। तो जितना भाजपा की सरकार में हुआ अब उदय हो रहा है, अब गठबंधन की सरकार बन रही है।
अच्छा, मोदी जी कह रहे हैं कि पांचवें चरण के बाद काउंटडाउन शुरू हो गया है कांग्रेस का, जाने वाली है, साफ होने वाली।
जी
मोदी जी कह रहे हैं कि पांचवें चरण के बाद अब काउंटडाउन शुरू हो गया है कांग्रेस का, जाने वाली है चार जून के बाद। क्या कहना है?
मैम देखिए, चौथे चरण में ही रोने लगे थे, पांचवें चरण का आज हुआ ही है, ये देखना। और छठे सातवें चरण तक ये झोला उठाएंगे और चले जाएंगे। तो कहाँ जाएंगे ये आपको भी मालूम है, हमको भी मालूम है और भैया को भी मालूम है।
जी क्या लग रहा है सर, इस बार किसकी सरकार?
दिल इंडिया में एक लाख एक परसेंट इंडिया जीत रहा है, देश के युवा जीत रहे हैं। और जो ये भ्रष्ट मोदी सरकार है जिसने पूरे देश में एक नफरत की दुकान पैदा करी, वो पूरी तरह डेढ़ सौ भी पार नहीं कर रहा। एक तरफ ये लोग कह रहे हैं कि हम लोग चार सौ पार जा रहे हैं, पहला चरण हुआ तो ये कहे हम चार सौ पार जा रहे हैं, दूसरा चरण हुआ एन डी ए की सरकार बन रही है, तीसरा चरण हुआ एन डी ए की सरकार बन रही है, चौथा चरण आते आते मोदी जी हवा हो गए। आज दिल्ली के अंदर एक कन्हैया कुमार जैसा गरीब कैंडिडेट जिसके घर के अंदर खाने के वांदे हैं, उसके खिलाफ प्रचार करने नरेंद्र मोदी जी को आना पड़ गया। ये बहुत बड़ी बात है। एक वो कन्हैया कुमार जिस दिल्ली जे एन यू यूनिवर्सिटी का खाली प्रेसिडेंट रहा, जो टूटी चप्पल में प्रचार कर रहा है दिल्ली के सबसे करोड़पति सांसद के खिलाफ। तो आप इस बात को समझ जाइए कि कहीं ना कहीं भाजपा पूरी तरह खौफ में है।
जी अच्छा, तो यहाँ क्या लग रहा है कौन जीतने वाला है?
उदित राज यहाँ से उदित राज यहाँ से इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी हैं और खाली उदित राज जी नहीं, दिल्ली की सातों सीटों पर इंडिया गठबंधन के सातों प्रत्याशी कम से कम दो से तीन लाख वोटों के मार्जिन से जीत के आ रहे हैं।
अच्छा, भाजपा कह रही है कि दिल्ली की सातों की सातों सीट हम ले जाने वाले हैं।
हाँ, वो अपने कैंडिडेट्स को घर लेके जाएंगे ना, अपने कैंडिडेट्स को ले जा संभाल के रखेंगे कि अगली बार फिर कोई नया नमूना लाएंगे, क्योंकि इन्होंने अगर इतना ही इनके सांसदों ने काम किया था तो क्या जरूरत पड़ी भाजपा को अपने छह प्रत्याशी बदलने की?
अच्छा
भाई काम, जो व्यक्ति काम करेगा, जो जनता के बीच रहेगा, जनता की आवाज को लड़ेगा, उसको तो टिकट देनी चाहिए थी। क्या कारण था आपने हंसराज हंस को ले जाके पंजाब में चुनाव लड़ाया, दिल्ली से हटा दिया? उन्होंने काम किया था ना, तो काहे हार भाग गए यहाँ से?
अच्छा, उदित राज जी कह रहे हैं कि युवाओं को बर्बाद करने का काम किया है भाजपा ने, सहमत है इनकी बात?
बिल्कुल सहमत है। आप एक बात समझिए, आप के पेरेंट्स अगर आपको पूरा अपना पेट काट के आपको पढ़ा रहे हैं, लिखा रहे हैं और उसके बाद आपको नौकरी ना मिले, आप जिस आप बीकॉम करके या बीए या बीसीए करके आप तीस से चालीस हज़ार रुपये डिग्री के नौकरी के आप अधिकारी हैं, अब आपको दस हज़ार रुपये की नौकरी करनी पड़े मजबूरन बेरोजगारी के चपेट में आके, तो आपको क्या लग, कैसा लगेगा?
अच्छा, क्या लगता है क्या मेन कारण क्या रहने वाला है कि मोदी जी हटने वाले हैं?
देखिए, मेन कारण यही है कि देश में बेरोजगारी चरम पर है, महंगाई चरम पर है, जी डी पी की ये बात करते हैं। जो मनमोहन सिंह जी ने जब देश में एक महीने का पैसा नहीं बचा था, आज देश को करोड़ों अरबों रुपए का इंफ्रास्ट्रक्चर देश के अंदर खड़ा कर दिया। जहां जिस देश के अंदर जब लोग कहते हैं कांग्रेस ने साठ साल में क्या करा, जिस देश में एक सुई नहीं बनती थी आज वहां रॉकेट बन रहे हैं, वो इंफ्रास्ट्रक्चर कांग्रेस ने खड़ा करा और ये उसके नाम बदलकर या तो अपना नाम दे रहे हैं उन योजनाओं को, या फिर ये सब चीज़ बेचने में लगे हुए हैं। ये सिर्फ अडानी अंबानी की सरकार है।
अच्छा, मोदी जी तो कह रहे हैं कि आने वाले दस सालों में हम और भी डबल स्पीड से काम करेंगे।
मैम, आप बार बार मोदी जी के फेवर में क्यों बोल रहे हो, पहले ये बताओ।
मोदी जी के फेवर है तो मोदी जी का बयान है,
आप तो बार बार आप बार बार मोदी जी के फेवर में बोल रहे हो, आपको क्या कोई, आप भी वो दलाल मीडिया वाले तो नहीं हो?
मोदी जी के बयान पे आपकी क्या सोच है ये जानना जनता को जरूरी है।
मेरी बिल्कुल यही सोच है कि मैं मोदी जी के बयान से सहमत नहीं हूँ। इन्होंने देश के युवाओं को बेरोजगार रखा, देश की महिलाओं को महंगाई की मार मारी, जिससे आज देश की महिलाओं को रसोई चलाना मुश्किल हो गया है। मैं बिल्कुल इस बात से सहमत नहीं हूँ। इन्होंने हिंदू मुसलमान को लड़ाने का काम किया, इन्होंने देश के युवाओं को भटकाने का काम किया।
जी अच्छा, क्या लग रहा है लगातार मोदी जी आरोप लगा रहे हैं कांग्रेस पे कि युवाओं को पीछे ढकेलने का काम किया है कांग्रेस ने, लेकिन विपक्ष कहती है कि भाजपा ने युवाओं को बर्बाद करने का काम किया।
देखो मैडम, इनकी सरकार में तिरासी परसेंट से ज़्यादा युवा बेरोजगार हो गए हैं।
बर्बाद गुलिस्ता करने को बस एक ही उल्लू काफ़ी था। हर साख पे उल्लू बैठा हो तो अंजाम गुलिस्ता क्या कहना। तो भाजपा में हर साख पे उल्लू बैठा हुआ है। वो युवा को भी बर्बाद कर रहा है, महिला को भी बर्बाद कर रहा है, किसान को भी बर्बाद कर रहा है, पहलवान को भी बर्बाद कर रहा है, दलित पिछड़ा आदिवासी को भी बर्बाद कर रहा है और मुसलमान को भी बर्बाद कर रहा है। अब इन सब लोग जागरूक हो गए हैं। पाँचवें चरण का मतदान जैसे आ गया है, पाँच चरण का मतदान हो चुका है। अब इनकी बौखलाहट और गर्मी साफ पता चलती है कि सरकार किस ओर जा रही है। और मैडम किसी ने और लिखा था कि तलवारों के साए पर इतिहास हमारा बनता है, जिस ओर जवानी चलती है उस ओर जमाना चलता है। अब बताइए, आर ओ का पेपर लीक हो जाता है, सरकार खामोश रहती है। यू पी पुलिस का पेपर लीक हो जाता है, सरकार चुप रहती है। और वह जो इंडिया अलायंस का मैनिफेस्टो कहता है कि अगर पेपर लीक होगा तो हम बीस हज़ार रुपये का मुआवजा देंगे, अगर होगा तो। वैसे हम सख्त से सख्त कानून बनाएंगे कि पेपर लीक ना हो। अब आप बताइए मैडम कि आप छः महीना साल भर तैयारी किए और पेपर देने गए, पेपर लीक हो जाए तो आपको कैसा महसूस होगा? हर परीक्षा को उलझा देंगे वो केस में, हर परीक्षा को उलझा देंगे वो केस में। बस आप फॉर्म भरते रहिए हमारे उत्तर प्रदेश में। बाकी यहाँ पे उदित राज साहब का दबदबा है और दबदबा आगे रहेगा और वो जल्द ही संसद के अंदर जा रहे हैं।
तो इसमें क्या लग रहा है उत्तर पश्चिम दिल्ली में क्या नतीजे आने वाले?
मैंने बताया तो उदित राज साहब के फेवर में है मैडम। में उदित राज जी जीतेंगे और सदन जाएंगे और जनता उनको फुल सपोर्ट दे रही है, क्योंकि भाजपा के लोगों ने सिर्फ और सिर्फ ठगने का काम किया है। ऐसा कोई सगा नहीं जिसे भाजपा ने ठगा नहीं।
अच्छा, उदित राज जी कह रहे हैं कि मोदी जी की जो गारंटियां हैं अब पूरी साफ हो चुकी हैं, अब जनता को भरोसा नहीं है उनके गारंटियों पे, Rahul Gandhi की गारंटियों पे भरोसा है।
देखिए, Rahul Gandhi जी का न्याय पत्र है और गारंटी किस गारंटी किसी चीज़ की है? ये मैडम मोबाइल खरीदी थी, उसने वारंटी दिया होगा। माइक खरीदा आपने, वारंटी मिला होगा। ये कैमरा है, इसका भी वारंटी होता है। गारंटी कौन चीज़ का होता है भाई? न्याय की अगर बात की जाए तो हाँ, अदालत जाएंगे आपको न्याय मिलेगा, किसान की एम एस पी का न्याय मिलेगा, युवा के रोजगार अगर नहीं मिलता तो वो भी जाएगा, उसको भी न्याय मिलेगा। बताइए, गारंटी और वारंटी में मैडम बहुत विरोधाभास है। हम मोदी जी गारंटी दे रहे हैं, जिसकी उन्होंने गारंटी ली थी उस गारंटी को वो नहीं निभा पाए, तो वो आपकी और हमारी गारंटी लेंगे।